Hey everyone, welcome back. आज हम बात करेंगे फ़ॉन्ट वेट और फ़ॉन्ट साइज़ के बारे में। बहुत सिंपल है, आपको एक मिनट में समझ आ जाएगा। स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बॉडी के अंदर मैंने दो टैग लिखे हैं सिंपल, एक h1 एक पैराग्राफ टैग, और यहाँ पे style.css है। ओके, style.css में मैंने अभी कुछ नहीं लिखा। अभी मैं इसको ओपन करता हूँ लाइव सर्वर से, तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मुझे अपना वेब पेज दिख रहा है। ओके, ऑलराइट, अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं हेडिंग थोड़ी मेरी बोल्ड है और ये जो मेरा नीचे लिखा हुआ है ये थोड़ा नॉर्मल लिखा हुआ है, जैसे लिखा होना चाहिए। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, style.css में जाता हूँ और मैं पैराग्राफ टैग को सिलेक्ट करता हूँ। ओके, तो मेरे पास एक css में प्रॉपर्टी है जिसका नाम है फॉन्ट वेट। ठीक है, आप फॉन्ट वेट से काम कर सकते हैं। आप फॉन्ट वेट से आप ये देख सकते हैं कि आपका फॉन्ट जो है उसका वेट कितना होना चाहिए, वो कितना बोल्ड होना चाहिए, कितना लाइट होना चाहिए। ओके, फॉर एग्जांपल जो अभी आपका फॉन्ट वेट है वो है नॉर्मल। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा इसका बाय डिफ़ॉल्ट जो पैराग्राफ टैग का फॉन्ट वेट रहता है वो रहता है नॉर्मल। ओके, और जो नॉर्मल है उसकी वैल्यू रहती है हमारे पास 400। ओके, 400। ठीक है, अभी भी बिल्कुल पहले जैसी है ये, क्योंकि इसकी 400 लिखो या फिर आप नॉर्मल लिखो, बात एक ही है। ओके, बट अब बात करते हैं हम, अगर मुझे इसे बोल्ड करना हो, पैराग्राफ को बोल्ड करना हो, तो बोल्ड कैसे करेंगे? तो आप सिंपल या तो बोल्ड लिख सकते हैं, बोल्ड लिखेंगे तो ये बोल्ड हो जाएगा, या फिर आप इसको वैल्यू दे सकते हैं 700, 700। ओके, तो ये 700, बात एक ही है, चाहे आप बोल्ड लिखिए, चाहे आप इसको वैल्यू दे सकते हैं 700। फॉर एग्जांपल मैं इसको बोल्ड दे देता हूँ तो ये हो जाएगा बोल्ड। ओके, अब मैं क्या काम करता हूँ, इसको नॉर्मली रहने देता हूँ। ओके, तो ये था कि फॉन्ट वेट क्या होता है। अभी इसी फॉन्ट वेट की बात करते हैं हेडिंग h1 में, h1। Okay, जो बाय डिफ़ॉल्ट h1 का जो फॉन्ट वेट रहता है वो रहता है बोल्ड। ओके, इसका फॉन्ट वेट क्या होगा बाय डिफ़ॉल्ट? बोल्ड। ओके, तो अभी कोई चेंजेस नहीं होंगे, बाय डिफ़ॉल्ट बोल्ड ही रहता है। या फिर हम इसको ऐसा कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं 700। 700 का मतलब भी क्या है, बोल्ड। बाय डिफ़ॉल्ट 700 रहता है इसका वेट। ओके, बट अगर हम इसको 400 लिख दें तो ये नॉर्मल हो जाएगा। ठीक है, ये नॉर्मल हो गया h1, आप देख सकते हैं नॉर्मल हो चुके हैं। 400 लिख सकते हैं या फिर आप लिख सकते हैं नॉर्मल। ओके, तो एक ही बात है। अभी ये तो हो गया फॉन्ट वेट की बात। अभी यहाँ पे अब आप देखेंगे फॉन्ट वेट, यहाँ पे और भी ऑप्शन आएंगे मेरे पास। फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखूँ यहाँ पे फॉन्ट वेट, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास और भी ऑप्शन आ रहे हैं। देखिए 100, 200, 300, 400। 400 नॉर्मल है, अगर आप उसे पीछे जाएंगे तो थोड़ा लाइट होता चला जाएगा और भी ज़्यादा। फॉर एग्जांपल मैं 300 करता हूँ, ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये 300 हो रहा है। ठीक है, बट अगर मैं यहाँ पे लिखूँ 200, ठीक है, तो भी ये वैसा ही है। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ 100 तो भी ये वैसा ही है। ये चेंज क्यों नहीं हो रहा है, इसको मैं इंस्पेक्ट करता हूँ।
इसको इंस्पेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये कहने को 100 है, एक्चुअली डिपेंड करता है जो हम फ़ॉन्ट यूज़ कर रहे हैं। कई फ़ॉन्ट में हम यूज़ कर सकते हैं फॉर एग्जांपल 300, कई फ़ॉन्ट्स में जो 300 है वो भी 400 की तरह ही दिखेगा। ये फ़ॉन्ट फ़ॉन्ट पे डिपेंड करता है। Okay, most of the time हमारे पास दो फ़ॉन्ट अवेलेबल रहते हैं, एक 400 और एक 700। ओके, फ़ॉन्ट वेट अभी 400 किया मैंने, अभी और 700 करूँगा तो कुछ ऐसा दिखेगा। अगर मैं 800 करूँगा तो देखते हैं क्या होगा। तो इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ थोड़ा डिफरेंस ताकि मुझे पता लगे। मैं इसको यहाँ पे लिख कर लेता हूँ और ओके, तो मैंने इसको ऐसे कर लिया। अभी अगर मैं देखूँ डिफरेंस देखने के लिए, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ 900 फॉर एग्जांपल, तो आप देख सकते हैं कोई चेंजेस नहीं हुए। अगर मैं लिखता हूँ 700 तो कोई चेंजेस नहीं हुए, मतलब ये 700 जैसा अभी है। अगर मैं 600 लिखूँ, 600 लिख रहा हूँ तो भी कोई चेंज नहीं हो रहा। अगर मैं 500 लिखूँ, देखिए 500 यहाँ पे चेंज हो चुका है। बट ये जो 500 है और ये जो 400 है इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। कुछ फ़ॉन्ट ऐसे भी होंगे जिनके पास 300 भी अवेलेबल होगा, 200 भी होगा, उससे ज़्यादा लाइट हो जाएगा, बट ये फ़ॉन्ट फ़ॉन्ट पे डिपेंड करता है। अब बात करते हैं हम गूगल फ़ॉन्ट्स के, जो हम गूगल फ़ॉन्ट्स यूज़ करते हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे ओपन करूँ fonts.google.com और मैं यहाँ पे सर्च करूँ पॉपिंस, ओके, मैं इसको जूम करता हूँ। अभी आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके पास अलग अलग तरह के फ़ॉन्ट्स अवेलेबल हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल मुझे पॉपिंस फ़ॉन्ट चाहिए, मुझे रेगुलर चाहिए पॉपिंस का, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ रेगुलर को। उसके बाद मुझे पॉपिंस का लाइट चाहिए, 300 चाहिए, और मुझे पॉपिंस का चाहिए एक्स्ट्रा लाइट भी चाहिए, तो एक्स्ट्रा लाइट भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मुझे यहाँ पे बोल्ड चाहिए, और यहाँ पे मुझे चाहिए फॉर एग्जांपल एक और चाहिए मुझे चाहिए रेगुलर इटैलिक चाहिए। ओके, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये सब हो गया मेरे पास, तो ये सभी मैंने सिलेक्ट कर लिया। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, इसको एम्बेड पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं सिंपल इसको लिंक टैग को यहाँ से कॉपी करूँगा। लिंक टैग को कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ पे अपनी index.html में यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा मैं। ओके, तो आप देख सकते हैं मेरे पास वेट अवेलेबल है 200, 300, 400, 700। ओके, ऑलराइट, तो अभी इस फॉन्ट के पास बहुत सारे वेट है मेरे पास। अब मैं क्या करता हूँ, इसको यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, H1 में फ़ॉन्ट फैमिली चेंज करता हूँ, फ़ॉन्ट फैमिली, और फ़ॉन्ट फैमिली मैं करता हूँ जो मैंने देख लेते हैं यहाँ पे फ़ॉन्ट फैमिली का नाम क्या था। ओके, जो मेरी फ़ॉन्ट फैमिली है इसका नाम है पॉपिंस और सैंस सेरिफ। तो मैं फ़ॉन्ट फैमिली यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ओके, तो ये मैंने फ़ॉन्ट फैमिली कॉपी कर ली। तो आप देख सकते हैं मेरा फ़ॉन्ट चेंज हो चुका है यहाँ पे। ओके, अब बात करते हैं, अब मेरे पास बहुत सारे वेट अवेलेबल हैं, ठीक है। अभी फ़ॉन्ट वेट कितना है, 400, ठीक है। अभी मेरे पास और कौन कौन से अवेलेबल है यहाँ पे, 300 भी अवेलेबल है मेरे पास यहाँ पे। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे इसको 300 करूँगा तो आप देख सकते हैं ये 300 हो गया इसका वेट, ठीक है। और कौन सा अवेलेबल है मेरे पास, मैं देख लेता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे मैं 700 भी कर सकता हूँ, 200 भी कर सकता हूँ मैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैं 200 करूँगा तो ये और लाइट हो चुका है। ओके, अभी मैं 700 करता हूँ तो 700 हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आप गूगल फ़ॉन्ट से सिलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन कौन सा चाहिए। और मैंने एक और इंपोर्ट किया था, 400 इंपोर्ट किया था, और मैंने 400 का इटैलिक भी इंपोर्ट किया था, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ फ़ॉन्ट स्टाइल और यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं इटैलिक। तो ये मैंने इंपोर्ट किया था तो मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ इटैलिक। ओके, ऐसी पैराग्राफ टैग में मैं यूज़ कर सकता हूँ। पैराग्राफ टैग में मैं फ़ॉन्ट फैमिली दे सकता हूँ, font family Poppins और यहाँ पे सैंस सेरिफ। ओके, तो पैराग्राफ टैग में भी चेंज हो चुका है। यहाँ पे मैं फ़ॉन्ट वेट अभी नॉर्मल है, फॉर एग्जांपल मुझे फ़ॉन्ट वेट करना है 300, थोड़ा लाइट हो जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं थोड़ा लाइट हो चुका है। ये था फ़ॉन्ट वेट। ओके, ये थी font weight property. I hope आपको समझ में आ चुकी होगी ये फ़ॉन्ट वेट प्रॉपर्टी में हमने क्या किया। Thank you so much guys for watching this video.